आपको शो करना है कि स्क्वायर रूट ऑफ आयोटा और square root of minus iota real number होता है। तो पहले हम स्क्वायर रूट ऑफ आयोटा और square root of minus iota लिख लेंगे। उसके बाद देखिए इस पूरे का होल स्क्वायर कर देंगे हम इस तरह से। अब ये बन गया आपका ए प्लस और ये बन गया बी, तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसका फॉर्मूला होता है A square plus B square plus two A B, और ए की वैल्यू आपकी रूट आयोटा है और बी की वैल्यू आपकी माइनस रूट आयोटा है। तो मैंने फॉर्मूला अप्लाई कर दिया। देखिए तो रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, आपके पास सिंपली रह जाएगा आयोटा। यहां से स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, यहां पे आपके पास बचेगा माइनस आयोटा, और ये टू रूट और ये रूट दोनों के ऊपर रूट है तो हम ओवरऑल रूट लगा देंगे ऐसे। इसके बाद देखिए आयोटा, ये वाला आयोटा और ये माइनस आयोटा, इस तरह से लिख दिया गया इनको। ये आयोटा और ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये आयोटा एज इट इज, ये टू, ये square root iota into iota, इस आयोटा को इस आयोटा से मल्टीप्लाई करेंगे आयोटा स्क्वायर, और ये माइनस आयोटा माइनस आयोटा, ये तो जीरो हो जाएगा। उसके बाद देखिए टू, यहां पर माइनस आयोटा स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, ये कुछ नहीं है। तो मैंने क्या किया देखिए, ये टू रूट, ये माइनस आयोटा स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, अब जीरो को हम लिखेंगे नहीं, टू, ये माइनस और माइनस क्या बन जाएगा प्लस, यानी कि सिंपली आपके पास क्या आंसर आ चुका है देखिए टू, ये प्लस वन को हम सिंपली वन कह देंगे, और अंडर रूट ऑफ वन कितना होता है, वन ही होता है वो तो, वन की पावर अंडर रूट है, स्क्वायर रूट है तो वन ही रहेगा, वन की पावर कुछ भी रहे वन ही रहता है। अगर कोई रियल नंबर आप इसकी पावर लगा रहे हैं तो, तो वन ही रहेगा, तो टू इंटू वन कितना आ जाएगा टू। तो ये आंसर देखिए किसका आया है, ये आंसर आया है इस चीज़ का, हमने इसको सॉल्व किया है। अगर मैं इसको फिर से लिखूं तो हमने सॉल्व किसको किया देखिए, हमने शुरुआत की थी root iota plus minus root iota, इसका होल स्क्वायर किया था मैंने, और वो सॉल्व करते करते ये लास्ट में आंसर देखिए टू आ गया है।
अब दोनों तरफ क्या करेंगे आप, तो ये जो है हमने सॉल्व करके टू ले आए इसकी वैल्यू। अब दोनों तरफ स्क्वायर रूट लगा दीजिए इस तरह से, तो ये स्क्वायर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो आपके पास बचेगा root i plus root of minus i is equal to plus minus two. और यही तो आपको प्रूव करना था कि ये देखिए कि शो करना था root i plus root of minus i real number आएगा। तो ये देखिए root i plus root of minus i plus minus root two आ रहा है, इसमें इमेजिनरी पार्ट नहीं है, यानी कि ये पूरा जो है क्या आ गया, एक रियल नंबर आ गया ना।